तो दोस्तों एक बार फिर आप सभी का UPSC prelims test series 2023 में स्वागत है। आज यूपीएससी का फुल टेस्ट पार्ट थ्री है और पार्ट थ्री को हम लोग 76 से क्वेश्चन नंबर 76 से 100 क्वेश्चन को कवर करेंगे। इसके बाद ये पार्ट फर्स्ट जो है 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद सेपरेट आपको हिंदी प्लस इंग्लिश की अलग अलग व्याख्या के साथ पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी। आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं और या फिर studyon IAS नाम से सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा आपको एक आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन और दे दें कि जैसा कि आपको पता ही होगा कि डेली आपको शाम को तीन बजे क्लास मिलती है और सेक्शनल टेस्ट भी जो चल रहा है, इसके पैरेलल चल रहा है, वो भी आपको तीन बजे मिलता है। इसके अलावा हमारी रिवीजन सीरीज स्टार्ट हुई है, जो इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी है या फिर कन्वेंशन है एनवायरनमेंट की, उसकी दो वीडियो अपलोड हो चुकी है, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, करंट अफेयर के भी एनवायरनमेंट की और अलग से करंट अफेयर की classes POLITY की भी हुई है। तो ठीक है, और अगर आपको classes पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं, क्योंकि जब तक एग्ज़ाम हो नहीं जाता है और उसके बाद भी आपको मॉक टेस्ट और जो भी ज़रूरत की सामग्री है वो मिलती रहेगी। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं, इसमें क्या पूछा है। इसमें पूछा है डार्क नेट के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही नहीं है। तो कीवर्ड क्या है, सही नहीं है। ऑप्शन एक, डार्क नेट इंटरनेट का हिस्सा नहीं है। ऑप्शन बी, डार्क नेट को पारंपरिक सर्च इंजन के माध्यम से एक्सेस नहीं किया जा सकता। ऑप्शन सी, डार्क नेट पर सामग्री एनक्रिप्टेड है इसलिए ओटीआर जैसे विशेष ब्राउजर की आवश्यकता होती है। ऑप्शन डी, यह गैर मानक संचार का उपयोग करता है जो इसे इंटरनेट सेवा प्रदाताओं या सरकार द्वारा दुर्गम बनाता है, यानी इनएक्सेसिबल बनाता है। तो आपको बताना है इन चारों में से कौन सा ऑप्शन जो है गलत है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि जो इंटरनेट होता है, इंटरनेट के तीन परतें होती हैं। एक तो सरफेस वेब होती हैं, यानी जो सार्वजनिक रूप से सभी के लिए उपलब्ध होती हैं, जैसे फेसबुक, ट्विटर, अमेजॉन, लिंक्डइन जैसे साइटों का इस्तेमाल होता है। ठीक है, या पूरे इंटरनेट का फोर परसेंट होता है। इसके बाद जो होती है दूसरी परत होती है, इसे डीप वेब कहते हैं। डीप वेब एक ऐसा नेटवर्क होता है जहां डेटा को अप्राप्त यानी डेटाबेस में संग्रहित किया जाता है, अर्थात गूगल जैसे पारंपरिक खोज जो सर्च इंजन है उनके माध्यम से एक्सेस नहीं किया जा सकता। इसका उपयोग लोगों के लिए विशिष्ट समूह तक पहुंच करने के लिए किया जाता है। ठीक है, फिर तीसरा क्या होता है, जो तीसरा लेयर है इंटरनेट का, वो है डार्क वेब। तो डार्क वेब जो है ये भी इंटरनेट का ही पार्ट है, जिसे डीप वेब के एक भाग के रूप में जाना जाता है। यह इंटरनेट से निर्मित एक नेटवर्क है जो एनक्रिप्टेड होता है। ठीक है, और यह मूल रूप से इंटरनेट की एक परत है जिसे टॉर कहते हैं। टॉर का मतलब the onion router या I P to कहते हैं, जैसे विशेष सॉफ्टवेयर का उपयोग करके एक्सेस किया जाता है। तो इसमें देखेंगे, इसमें लिखा ऑप्शन एक में यह डार्क नेट का हिस्सा नहीं है, ये बात गलत है, यानी हिस्सा है। तो इसमें ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा इसके हिसाब से, बाकी जो है तीनों ऑप्शन सही है। अब बात करते हैं, नेक्स्ट बात करेंगे 77 की बात करेंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर जीडीपी।
डिफ्लेटर यानी अवस्फीत कारक और सीपीआई और डब्ल्यूपीआई में क्या अंतर है। ठीक है, तो ऑप्शन एक है सभी वस्तुओं को जीडीपी डिफ्लेटर के तहत माना जाता है, लेकिन सीपीआई डब्ल्यूपीआई के तहत केवल सामानों की टोकरी यानी बॉक्स बास्केट ऑफ गुड्स का विचार किया जाता है। ऑप्शन दो, आयातित माल को जीडीपी डिफ्लेटर के तहत रखा जाता है, लेकिन सीपीआई डब्ल्यूपीआई के तहत नहीं रखा माना जाता है। ऑप्शन तीन, भारत जीडीपी डिफ्लेटर में प्रत्येक वस्तु के उत्पादन स्तर और सीपीआई डब्ल्यूपीआई में इसे स्थिरांक के अनुसार भिन्न होता है। तो आपको बताना कौन सा कथन जो है सही है। ठीक है, अगर इसमें कुछ वर्ड आपको समझ में ना आ रहे हों तो आप हिंदी में सम, सॉरी इंग्लिश वाले में ट्रांसलेशन दिया है, आप वहाँ से समझ सकते हैं। ठीक है, आप सबसे पहले आपको समझना है कि जीडीपी डिफ्लेटर होता क्या है, यानी अवस्फीत कारक होता क्या है। ये जो है जिसे जीडीपी डिफ्लेटर को निहित मूल अवस्फीत कारक भी कहा जाता है, यानी यह एक मुद्रास्फीति का एक उपाय है। यह वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य का अनुपात है जो अर्थव्यवस्था में किसी विशेष वर्ष में मौजूद कीमतों के उत्पादन करती है जो आधार वर्ष के दौरान प्रचलित कीमतों पर होती हैं। चूँकि जो डिफ्लेटर है अर्थव्यवस्था में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की पूरी श्रृंखला को कवर करता है, थोक मूल्य या फिर उपभोक्ता यानी सीपीआई डब्ल्यूपीआई के लिए सीमित कमोडिटी यानी बास्केट के मुकाबले इसे मुद्रास्फीति के अधिक व्यापक रूप के देखा जाता है डिफ्लेटर को। तो ये जो ऑप्शन दिया गया है ये सही है। ठीक है, ऑप्शन एक जहां होगा वो ऑप्शन सही होगा, यानी देखिए ऑप्शन बी में एक नहीं, इसको एलिमिनेट कर दीजिए। अगर ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो में देखिए तो इसमें जो आयातित वस्तुओं को जीडीपी डिफ्लेटर के तहत नहीं रखा जाता, बल्कि जो सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के तहत ये माना जाता है। तो इस प्रकार ऑप्शन दो इसमें गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन दो जहां होगा वो एलिमिनेट कर दीजिए। ठीक है, ऑप्शन दो में देखिए एक दो तीन इसमें है, इसको एलिमिनेट कर दीजिए। अब बचा ऑप्शन तीन। ऑप्शन तीन में ये बात सही है। ठीक है, यानी सीपीआई केवल चुनिंदा वस्तुओं की बास्केट होती है, इसमें शामिल कीमतों की गणना की जाती है, संपूर्ण अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति पर कब्जा नहीं करता। उपभोग पैटर्न के परिवर्तन या वस्तुओं और सेवाओं की शुरुआत जीडीपी डिफ्लेटर में स्वतः जो है आपको दिखती है। यह जीडीपी डिफ्लेटर को अर्थव्यवस्था की खपत और निवेश के पैटर्न में बदलाव को अवशोषित करने की अनुमति देता है। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें ऑप्शन तीन सही है, तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन सी जो है होगा वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 78 की बात करते हैं। हाल ही में खबरों में आया सार्थक भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन एक स्वास्थ्य, ऑप्शन बी रोजगार, ऑप्शन सी कौशल विकास, ऑप्शन डी शिक्षा। तो इसमें देखेंगे ये एजुकेशन से संबंधित है सार्थक शब्द। ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की पोर्टल है जिसमें देखिए सार्थक जो है इसमें लिखा है student and teachers holistic advance through quality education. ठीक है, और इसके उद्देश्य की बात करें तो प्राथमिक और माध्यमिक स्तर पर छात्रों के लिए एक सर्वांगीण विकास प्रदान करना, ठीक है। इसके साथ छात्रों के साथ साथ शिक्षकों के लिए एक सुरक्षित और समावेशी अनुकूल सीखने का माहौल भी स्थापित करेगा। तो कुल मिलाकर सार्थक का संबंध एजुकेशन से है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की। 79 में क्या पूछा है, नॉन फंजिबल टोकन यानी अपूर्णी टोकन, आप इसको हिंदी ना ही याद रखें ज़्यादा सही है। नॉन फंजिबल टोकन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक, यह नॉन एक नॉन फंजिबल टोकन एक डिजिटल वस्तु है जो ब्लॉकचेन तकनीक द्वारा किए गए प्रामाणिकता के प्रमाण के साथ साथ एक ड्राइंग, एनिमेशन, संगीत का टुकड़ा, फोटो या वीडियो हो सकता है। ऑप्शन दो, उन्हें पूरी तरह से बेचा जा या खरीदा जाना चाहिए क्योंकि उन्हें जो है अगर बात करें तो फंजिबल टोकन के विपरीत जो है विभाजित नहीं किया जा सकता। ऑप्शन तीन, सभी एनएफटी यानी नॉन फंजिबल टोकन एक अनूठी गुणवत्ता होती है और किसी अन्य समान टोकन से अलग मूल्य होता है। तो आपको बताना है नॉन फंजिबल टोकन के बारे में इन तीनों कथनों में कौन सा कथन सही है। यानी एक नॉन फंजिबल टोकन एक डिजिटल वस्तु है जो एक ड्राइंग, एनिमेशन या संगीत का टुकड़ा, फोटो या वीडियो हो सकता है जो ब्लॉकचेन तकनीक द्वारा बनाए गए प्रामाणिकता के प्रमाण पत्र के साथ हो सकता है। सरल शब्दों में दोस्तों आपको समझाएं तो नॉन फंजिबल टोकन जो होता है किसी ऐसी चीज़ का पर स्वामित्व का एक अनूठा प्रमाण है जिसे आप आमतौर पर अपने हाथ में नहीं रख सकते, जैसे डिजिटल कला का एक टुकड़ा या डिजिटल कूपन, शायद एक वीडियो क्लिप, ठीक है। उदाहरण के लिए अगर बात करें तो ट्विटर के संस्थापक जैक डोर्सी ने अपने पहले ट्वीट के लिए 2.9 यूएस बिलियन डॉलर में नॉन फंजिबल टोकन की नीलामी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ आपको समझाने का कोशिश की है, तो इस प्रकार ऑप्शन एक जो है सही है। तो ऑप्शन एक जिसमें होगा वो ऑप्शन सही होगा, यानी देखिए ऑप्शन बी में एक नहीं, इसको एलिमिनेट कर दीजिए सबसे पहले। दो और तीन की बात करें तो दो और तीन भी जो है सही है, यानी अगर बात करेंगे तो इसमें जो है एक दो तीन जो है वो सही होगा। नेक्स्ट बात क्वेश्चन नंबर एट्टी की बात करें तो मलेरिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन एक, विश्व मलेरिया दिवस 2021 में पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा zeroing in on malaria elimination शीर्षक वाली पहली रिपोर्ट जारी की गई। ऑप्शन बी, मलेरिया एक जानलेवा मच्छर जनित रक्त रोग है जो प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है। ऑप्शन सी, अब तक मलेरिया के खिलाफ कोई टीका विकसित नहीं हुआ है। Option D, Indian Council of Medical Research ने हाल ही में malaria elimination research alliance India की स्थापना की जो मलेरिया नियंत्रण पर काम करने वाले भागीदारों का समूह है। तो आपको बताना है मलेरिया के संबंध में इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन जो है सही नहीं है, ठीक है।
तो सबसे पहले थोड़ा सा आपको मलेरिया के बारे में बात बता दें तो मलेरिया जो होता है एक जानलेवा मच्छर जनित जो है ब्लड जो है रोग है, जो प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है। यह एक मुख्य रूप से अगर बात करें तो अफ्रीका, साउथ अमेरिका, साथ ही एशिया के ट्रॉपिकल रीजन और उपोष्णकटिबंधीय यानी उष्ण और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाया जाता है। परजीवी संक्रमित मादा है जो एनोफिलीज मच्छरों के काटने से होता है। और मलेरिया के लक्षणों की बात करें तो बुखार, फ्लू जैसी बीमारी, इसमें ठंड लगना, सिर दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द, थकान, ये सब शामिल है। ठीक है, तो कुल मिलाकर इसमें देखेंगे तो इसमें ऑप्शन सी जो है इसमें जो है सही नहीं है। यानी मलेरिया के टीके की बात करें तो आर टी एस एस के रूप में अपने लैब इंसिलियस द्वारा जाना जाता है, लेकिन मर्क्यूरियस के रूप में ब्रांडेड और वैक्सीन ने लंबे वैज्ञानिक परीक्षणों को पारित किया है, जिसमें यह सुरक्षित पाया गया है और मलेरिया के जोखिम को 40% तक कम कर दिया गया है, जो अब तक का सबसे अच्छा रिकॉर्ड है। ठीक है, इसे जीएसके कंपनी द्वारा विकसित किया गया था, 2015 में यूरोपीय मेडिसिन एजेंसी द्वारा अनुमोदित किया गया है। ठीक है, तो इसमें जो है ऑप्शन सी जो है सही नहीं है मलेरिया के संबंध में। क्वेश्चन नंबर 81 की बात करें, मीथेन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन सा कथन सही? ऑप्शन एक, मेथनोट्रोप शैवाल है जो एक उपापचय कर सकते हैं यानी मेटाबॉलिज्म कर सकते हैं और मीथेन को कार्बन डाइऑक्साइड में बदल सकते हैं। ऑप्शन दो, चावल की खेती, चावल के खेत से वैश्विक मीथेन का लगभग 10% योगदान करते हैं। ऑप्शन तीन, मीथेन ग्रीन हाउस गैसों में से एक है जो कार्बन डाइऑक्साइड से 21 गुना अधिक शक्तिशाली है। तो आपको बताना है इसमें मीथेन के संबंध में इन तीनों कथनों में कौन सा कथन जो है सही है। तो अगर ऑप्शन एक की बात करें तो मेथ मेथनोट्रोप्स एक जीवाणु है जो मीथेन को कार्बन डाइऑक्साइड में मेटाबोलाइज और परिवर्तित करता है, जिस जिससे वे चावल के पौधों से मीथेन उत्सर्जन को कम कर सकते हैं। चावल के खेतों में मेथनोट्रोफ जड़ों या मिट्टी पानी के इंटरफेरेंस से पास सक्रिय होते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार ऑप्शन एक जो होगा वो गलत है। तो शैवाल नहीं, क्या है, जीवाणु है। तो ऑप्शन एक गलत हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ एक हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए। तो इसमें भी एक दो तीन की बात किया है, तो इसको एलिमिनेट बचा कौन सा, ऑप्शन बी सही होगा। तो एलिमिनेशन मेथड से भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं।
तो मीथेन जो है एक शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में 28 से 34% जो है गुना 100 साल की ग्लोबल वार्मिंग की क्षमता होती है। और वैश्विक मीथेन उत्सर्जन का लगभग 60% जो होता है वो ह्यूमन एक्टिविटी से उत्पन्न होता है। ये कुछ डाटा है जो आपको याद रखना है, बाकी 2 और 3 में जो डाटा दिए हैं वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 82 की बात करें तो इसमें कुछ रिपोर्ट्स हैं, उनके संगठन के नाम दिए गए हैं, आपको बताना कौन सा सही मतलब सुमेलित है। कम्युनिटी एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट यानी माल और विकास रिपोर्ट, इसका संबंध अंकटाड से है। भारत का स्वास्थ्य सूचकांक, नीति आयोग, विश्व आउटलुक, विश्व ऊर्जा आउटलुक रिपोर्ट यानी world energy outlook report I E S से, और इसके अलावा ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट जो है I am F. आपको बताना है इनमें से कौन कौन सुमेलित है। अगर ऑप्शन एक की बात करें कमोडिटी एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ये अंकटाड जो है जारी करता है, ये बात सही है। ऑप्शन दो की बात करें तो हेल्थ इंडेक्स ऑफ इंडिया जो है नीति आयोग जारी करता है, ये भी बात सही है। इसके अलावा world energy outlook report I E A जो है जारी करता है, ठीक है, यानी अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी की जाती है। नेक्स्ट बात करें ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट जो है वो विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है, ना कि आईएमएफ द्वारा। तो इस प्रकार इसमें 1 2 3 सही है, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कर एक स्वचालित अस्थायी कारक के रूप में कार्य करता है, यानी which of the following tax act as automatic stabiliser. तो आपको बताना है इसमें जो कर दिए गए हैं, जैसे अगर आप ऑप्शन ए की बात करें प्रतिगामी कराधान, option B progressive taxation, English में पढ़ लेते हैं, option C proportional taxation, option D none of the above. ठीक है, रिग्रेसिव प्रोग्रेसिव प्रोपोर्शनल टैक्सेशन। तो आपको बताना है कौन सा ऐसा टैक्स है जो कैसे काम करता है ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर की तरह। तो इसमें जो होता है वो प्रोपोर्शनल टैक्सेशन होता है, वो क्या करता है ऑटोमेटिक जो है स्टेबलाइजर की तरह कार्य करता है। ठीक है, थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो प्रोपोर्शनल टैक्सेशन एक स्वचालित अस्थायी कारक यानी आर्थिक झटकों के अवशोषकों के रूप में कार्य करता है, क्योंकि यह एक प्रयोज्य आय से बनता है और इस प्रकार उपभोक्ता खर्च जीडीपी में उतार चढ़ाव के प्रति कम संवेदनशील होता है। जब घरेलू सकल उत्पाद यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन में वृद्धि होती है तो प्रायोज्य आय में बढ़ जाती है, मतलब उसके साथ प्रायोज्य आय भी बढ़ जाती है, लेकिन सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि कम हो जाती है क्योंकि इसका एक हिस्सा करों के रूप में निकाल दिया जाता है। यह खपत खर्च के ऊपर की ओर उतार चढ़ाव को सीमित करने में मदद करता है। ठीक है, मंदी के दौरान क्या होता है? मंदी के दौरान जब सकल घरेलू उत्पाद गिरता है तो खर्च करने योग्य आय कम तेजी से गिरती है और खपत उतनी नहीं गिरती जितनी कि अन्यथा गिर जाती है और कर देयता तय हो जाती है, यानी कुल मांग में गिरावट को कम करता है और अर्थव्यवस्था को स्थिर करता है। कौन? प्रोपोर्शनल टैक्सेशन। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की। इसमें पूछा state of climate services report, state of climate services report किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो स्टेट ऑफ क्लाइमेट रिपोर्ट जो है डब्ल्यू एम ओ द्वारा प्रकाशित की गई थी 5 अक्टूबर 2021 को, यानी विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा यह प्रकाशित की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 85। डब्ल्यू एम ओ की बात करें तो डब्ल्यू एम ओ के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको पहले दे देते हैं। डब्ल्यू एम ओ जो है वो यू एन की एक विशेष एजेंसी है, ठीक है, जो वायुमंडलीय विज्ञान, जलवायु विज्ञान, जल विज्ञान, भूभौतिकी पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार है। अब नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पे। हाल ही में खबरों में आई भारतीय चंदन प्रजातियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन सा कथन जो है गलत है? ऑप्शन एक, भारतीय चंदन एक शुष्क पर्णपाती वन प्रजाति है जो केवल भारतीय उपमहाद्वीप में मूल निवासी। ऑप्शन दो, भारतीय चंदन की आईयूसीएन स्थित खतरे में है। ऑप्शन तीन, यह छोटा उष्णकटिबंधीय पेड़ लाल लकड़ी और छाल के कई गहरे रंगों के साथ 20 मीटर ऊंचा होता है। तो आपको बताना है भारतीय चंदन के संबंध में जो है निम्नलिखित जो तीन कथन है उसमें कौन सा जो है गलत है। अगर ऑप्शन एक की बात करें और दो की बात करें तो चंदन जो है, भारतीय चंदन एक छोटा जो है उष्णकटिबंधीय पेड़ है और चंदन के तेल का पारंपरिक स्रोत है। यह दक्षिण भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के मूल निवासी हैं। चंदन लंबे समय से भारतीय विरासत और संस्कृति से जुड़ा हुआ है, क्योंकि देश के विश्व के चंदन व्यापार में पचासी प्रतिशत का योगदान जो है दिया था। ठीक है, हालांकि हाल ही में यह तेजी से घट रहा है। तो कुल मिलाकर देखेंगे तो केवल वो भारतीय उपमहाद्वीप में ये बात तो गलत है। ठीक है, और इसके अलावा जो है यह उष्णकटिबंधीय पौधा है। आईयूसीएन की स्थिति की बात करेंगे तो आईयूसीएन की स्थिति में ये जो है यानी प्रकृति के संरक्षण के लिए आईयूसीएन के द्वारा इसे एस एल्बम प्रजाति के रूप में मान्यता दी गई है। ठीक है, तो इस प्रकार ऑप्शन दो जो है वो भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है सही है। ठीक है, तो इसमें जो है एक और दो गलत है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की। 86 में संघाई यानी एससीओ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही? ऑप्शन एक, एससीओ के निर्माण से पहले कजाकिस्तान, चीन, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान और रूस संघाई फाइव के सदस्य थे। ऑप्शन तीन, वर्तमान इस समूह के आठ सदस्य देश शामिल हैं। ऑप्शन सॉरी ऑप्शन दो था। ऑप्शन तीन की बात करें तो एससीओ के एक अंग आर ए टी एस यानी क्षेत्रीय आतंकवाद विरोध संरचना का मुख्यालय ताशकंद में है। तो आपको बताना है एससीओ के संबंध में इन तीनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए की बात करें तो एससीओ एक अस्थायी यानी स्टेबल अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। ठीक है, यह एक यूरेशियाई राजनीतिक आर्थिक सैन्य संगठन है जिसका लक्ष्य क्षेत्र की शांति, सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखना। एससीओ संघाई फाइव का उत्तराधिकारी है जो उन्नीस सौ छियानवे में की बात करें 1996 की, तो उसमें चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान आपसी समझौते का जो है समझौता हुआ था। इसलिए कथन एक जो है गलत है। क्यों क्यों गलत है? क्योंकि तजाकिस्तान है ना, तुर्कमेनिस्तान नहीं। ठीक है, इसमें मैंने तुर्कमेनिस्तान का नाम नहीं लिया, तजाकिस्तान के बारे में बताया जो 1996 में समझौता हुआ था। तो इस प्रकार ये गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन एक जहां होगा एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें तो दो गलत है। ठीक है, यानी अगर बात करें तो एससीओ शिखर सम्मेलन में ईरान जो है इस समूह का नौवां सदस्य बन गया है। यानी कौन कौन से हैं? Russia, Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Bharat, Pakistan, Iran. ठीक है, तो इस प्रकार इसमें देखेंगे तो इसमें जो नौ यानी दो जहां ऑप्शन हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए, बचा तीन, ऑप्शन बी इसमें सही होगा। क्वेश्चन नंबर 87 की बात कर लेते हैं। 87 में क्या पूछा है? राज्यसभा के कामकाज के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही? ऑप्शन एक, जब सभापति और उपसभापति का पद रिक्त हो तो पैनल का कोई सदस्य सदन की अध्यक्षता कर सकता है। ऑप्शन दो, राज्यसभा के महासचिव की नियुक्ति सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा की जाती है। तो आपको बताना है इन दोनों में से राज्यसभा के कामकाज के संबंध में कौन सा कथन जो है सही है। ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक जो है गलत है। तो जब सभापति उपसभापति का पद ही रिक्त होगा तो पैनल का कोई सदस्य अध्यक्षता नहीं कर सकता। ठीक है, ये तो बात आपको पता ही होगा।
लेकिन जब अनुपस्थित हो तो जो पैनल बनता है तब कोई सदस्य अध्यक्षता कर सकता है, लेकिन जब पद रिक्त हो तो नहीं। इसमें ऑप्शन एक जहां होगा एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो जो है सही है, यानी राज्यसभा के महासचिव की नियुक्ति सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा की जाती है। तो इस प्रकार जो है इसमें ऑप्शन दो जो होगा वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 88 की बात करते हैं। ज्वाइंट सेशन के बारे में पूछा, संसद की संयुक्त बैठक के संबंध में कौन सा कथन जो है इसमें गलत है। ठीक है, ध्यान रखिएगा कीवर्ड क्या है, गलत है ज्वाइंट सेशन के बारे में। ऑप्शन एक, संविधान में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान है। ऑप्शन बी, संसद की संयुक्त बैठक के लिए नामित विधेयक में किसी भी स्थिति में कोई नया संविधान संशोधन नहीं किया जा सकता। ऑप्शन सी, धन विधेयक या संविधान संशोधन विधेयक के मामले में संयुक्त बैठक नहीं की जा सकती है। ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई कथन गलत नहीं है। तो आपको बताना ज्वाइंट सेशन जो संसद का होता है, जो अभी काफ़ी चर्चा में है, अडानी मामले को लेकर संसद डिमांड कर रही है, संसद सदस्य जो डिमांड कर रहे हैं, तो ज्वाइंट सेशन के बारे में आपको बताना है। तो इसमें जो संयुक्त बैठक के लिए नामित विधेयक में किसी भी अस्थायी किसी भी स्थिति में कोई नया संशोधन विधेयक नहीं किया जा सकता, यह ऑप्शन जो है इसमें गलत है। ठीक है, और इस संवैधानिक प्रावधान की बात क्या कहा है संविधान के, तो अनुच्छेद 108 में इसका प्रावधान है। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा इस आंसर के हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 89 की बात कर लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक, केंद्र और राज्य सरकार दोनों में कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री शामिल हैं। ऑप्शन दो, किसी राज्य में विधान परिषद बनाने या समाप्त करने के सख्त संसद के पास है। ऑप्शन तीन, अभी तक भारत में द्विसदनीय विधायिका वाले सात राज्य हैं। तो अगर इसमें 89 की बात करें तो इसमें ऑप्शन एक जो है वो सही है, केंद्र सरकार या राज्य सरकार दोनों में कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री या उप मंत्री शामिल होते हैं। ठीक है, इसके अलावा ऑप्शन दो की बात करें तो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में, अनुच्छेद 196 में जो है राज्यों में विधान परिषदों के उन्मूलन या निर्माण का प्रावधान है। ठीक है, तो इस प्रकार ये भी सही है। ऑप्शन तीन की बात करें तो तीन जो है गलत है, यानी वर्तमान में भारत में छह राज्यों में द्विसदनीय विधायिका है, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उड़ीसा, तेलंगाना, बिहार, उत्तर प्रदेश।
तो इस प्रकार इसमें कौन सा सही है? एक और दो, यानी ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी की बात कर लेते हैं। नाइन्टी में क्या है? क्षेत्रीय परिषद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन कौन सा सही है? जोनल काउंसिल के बारे में इसके पहले भी क्वेश्चन आया है। सभी क्षेत्रीय परिषदों की स्थापना राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा की गई थी। ऑप्शन दो, क्षेत्र में प्रत्येक राज्य की सरकार के मुख्य सचिव बैठक में मत देने के अधिकारी के बिना क्षेत्रीय परिषद के सलाहकार के रूप में कार्य कर सकते हैं। तो आपको बताना जोनल काउंसिल के बारे में। ऑप्शन एक की बात करें तो जो जोनल काउंसिल या क्षेत्रीय परिषद जो है वैधानिक है, संवैधानिक निकाय नहीं है। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है। और वे संसद के एक अधिनियम यानी उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा स्थापित किए गए हैं। इस अधिनियम ने देश में पांच जो है जोनल काउंसिल यानी उत्तर, मध्य, पूर्व, पश्चिम, दक्षिणी को विभाजित किया है, ठीक है। लेकिन अगर इसमें कहा है सभी क्षेत्रीय परिषद, तो पांच को तो इसके द्वारा किया गया है, लेकिन जो छठवीं जोनल काउंसिल है उसको उत्तर पूर्वी परिषद अधिनियम जो है उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा एक नॉर्थ ईस्टर्न जो है जोनल काउंसिल बनाई गई थी। तो इसके हिसाब से ये गलत है, ठीक है। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो सही है। तो इस प्रकार इसमें देखेंगे कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन बी। ये जोनल काउंसिल के बारे में दिया गया है, यहाँ पर पूरी डिटेल दी गई है और सिक्स जोनल काउंसिल ये है, ठीक है। इसको आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें तो निम्नलिखित में कौन सा भारत के राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्ति नहीं है? ऑप्शन एक, वह प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों को नियुक्त करता है, वे उसकी खुशी के दौरान पद धारण करते हैं, यानी they hold office during his pleasure. Option B की बात करें, वह प्रधानमंत्री से संघ के मामले के प्रशासन और कानून के प्रस्ताव संबंधित कोई भी जानकारी मांग सकता है। ऑप्शन सी, वह लोकसभा के किसी भी सदस्य को उसकी कार्रवाई की अध्यक्षता के लिए नियुक्त कर सकता है जब तक जब अध्यक्ष उपाध्यक्ष दोनों पद खाली हो जाते हैं। तो ऑप्शन डी, वह भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्त करता है और अपना पारिश्रमिक निर्धारित करता है। तो इसमें बताना है तो भारत के राष्ट्रपति के संबंध में कार्यकारी शक्ति नहीं है। तो इसमें देखेंगे तो ये जो ऑप्शन सी है कि वह लोकसभा के किसी भी सदस्य उसकी कार्रवाई की अध्यक्षता करने के लिए नियुक्त करता है, यानी जब अध्यक्ष उपाध्यक्ष दोनों पद खाली हो जाते हैं, तो ये जो है सही नहीं है इसमें, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसमें सही होगा। क्वेश्चन नंबर 92 की बात करें, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन इसमें गलत है? ऑप्शन एक, यह मत्स्यिकी यानी फिशरीज क्षेत्र में महत्वपूर्ण कमियों को दूर करने के लिए नीली क्रांति लाने और इसकी वास्तविकता वास्तविक क्षमता का एहसास कराने की योजना। ऑप्शन दो, यह मत्स्य पालन पशुपालन डेयरी मंत्रालय के तहत एक योजना है। तो आपको प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के बारे में दोस्तों बताना है, इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है। ध्यान रखिएगा, एलिमिनेशन मेथड कीवर्ड हमेशा आपको अंडरलाइन करके रखना है, एलिमिनेशन मेथड भी आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। तो चलिए बताइए इसमें कौन सा जो है गलत है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि जो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना है वो आत्मनिर्भर भारत अभियान, जो आत्मनिर्भर भारत अभियान के एक भाग के रूप में देश में मत्स्य पालन क्षेत्र में केंद्रित और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए एक प्रमुख योजना है, ठीक है। तो जैसा कि बात करेंगे कौन सा ऑप्शन जो गलत है, तो इसमें जो है दोनों ऑप्शन जो है सही है, यानी ऑप्शन डी इसमें होगा, यानी ना तो एक ना तो दो। और ये योजना ध्यान रखना 2020-21 से वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए पाँच वर्षों की अवधि के दौरान लागू की जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन डी सही होगा। अब एक न्यूज़ में था वर्ड, इंपॉर्टेंट वर्ड था, तो हाल ही में खबरों में रहा किलिंग कर्व का संबंध किससे है? ऑप्शन एक शहरीकरण के संबंध पर्यावरण क्षरण से, ऑप्शन बी सामाजिक भलाई में शिक्षा का प्रभाव, ऑप्शन सी प्रति व्यक्ति आय के खिलाफ आर्थिक असमानता, ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड की जो सांद्रता, ठीक है, यानी कंसंट्रेशन के बारे में, कंसंट्रेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसमें बताना बताना है किलिंग कर्व इन चारों में से किस में देखा गया था, मतलब किस न्यूज में था। तो किलिंग कर्व रूसी, sorry Keeling curve UC San Diego, ठीक है, किलिंग कर्व यूसी यूएसए के सैन डिएगो के स्क्रिप्स इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी द्वारा बनाए गए एक वैश्विक वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड का एकाग्रता का एक दैनिक रिकॉर्ड है। 1958 में जो है, अगर बात करें 1958 में हवाई द्वीप पर मौना लोआ वेधशाला के लिए एक निरंतर माप के आधार पर पृथ्वी वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का संचय का एक ग्राफ है। तो कुल मिलाकर इसमें ऑप्शन डी जो है वो सही है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड की जो कंसंट्रेशन है उसको माप मापता है। क्वेश्चन नंबर 94, महिला वैज्ञानिक योग्यता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, महिला वैज्ञानिक योजना 2002 से 2003 में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा शुरू की गई थी। ऑप्शन दो, इसका उद्देश्य महिला वैज्ञानिक को विज्ञान और इंजीनियरिंग के अग्रणी क्षेत्र में बुनियाद बुनियादी या अनुप्रयुक्त विज्ञान में अनुसंधान करा, कराने के लिए एक मंच प्रदान करना, ठीक है, यानी it aims to provide a platform to women scientist for pursuing research in basic और applied science in frontier areas of science and engineering. तो इसमें बताना कौन सा ऑप्शन सही है 94 में महिला वैज्ञानिक योजना के बारे में।
तो महिला वैज्ञानिक योजना जो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने 2002-2003 के दौरान महिला वैज्ञानिक योजना की शुरुआत की थी, ठीक है, ये बात सही है। अब बात करते हैं इसके उद्देश्य की। तो इसका जो है, इस पहल का जो प्रमुख उद्देश्य था पच्चीस, सत्ताईस से सत्तावन वर्ष की आयु के वर्ग के उन महिला वैज्ञानिकों और प्रौद्योगिकीविदों के अवसर को प्रदान करना है जिन्होंने अपने कैरियर में ब्रेक लिया था और लेकिन मुख्य धारा में लौटने की इच्छा रखते हैं, ठीक है। और यह योजना पेटेंट सुविधा केंद्रीय प्रौद्योगिकी सूचना पूर्वानुमान और मूल्यांकन परिषद द्वारा कार्यान्वित की जा रही है वर्तमान में, ठीक है। तो इस प्रकार ऑप्शन दो जो है गलत हो जाएगा, तो इसमें ऑप्शन एक सही है। क्वेश्चन नंबर 95 की बात करें, 95 में क्या है, इतत ई द्वार, इतत ई द्वार जो कभी कभी समाचार पत्रों में देखा गया, देखा जाता है, किसके द्वारा किससे संबंधित है? ऑप्शन एक, मुगलों के दौरान अपनी प्रजा की सुरक्षा के लिए कर राजस्व प्रणाली पालन करना। ऑप्शन बी, भारतीय तीर्थयात्रियों के लिए हज यात्रा के लिए पंजीकरण के पर्यटन मंत्रालय का नया पोर्टल। ऑप्शन सी, या आयकर अपीली न्यायाधिकरण की एक नई e filing portal. Option D, Himachal Pradesh क्षेत्र में हाल ही में दिया गया जीआई टैग। तो आपको बताना है ईतत ई द्वार जो है किससे संबंधित है। तो ईतत ई द्वार की बात करेंगे तो जो ये है, ये या आयकर अपीली न्यायाधिकरण के एक नई ई फाइलिंग पोर्टल है, ठीक है। ये देखिए, law of ministry launches ईतत ई द्वार एंड ई फाइलिंग पोर्टल, ठीक है। 96 की बात करें, हाल ही में कभी-कभी समाचार पत्रों में देखे गए श्रेबाइसाइट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार किया। एक दुर्लभ लौह निकल फास्फाइड खनिज है जो पानी में घुलनशील है। ऑप्शन दो, पृथ्वी पर पाया जाने वाला श्राइबाइसाइट केवल उल्कापिंडों अतिरिक्त स्थलीय चट्टानों से आता है। ऑप्शन तीन, यह अत्यधिक प्रत-, जो है प्रतिक्रियाशील है और कार्बन पैदा कर सकता है जो कार्बनिक अणुओं को बनाने और उनमें सक्षम है। तो आपको बताना कौन सा कथन इसमें सही है, श्रेयबाइसाइट के रूप में यानी बर्साइट के रूप में, ठीक है, श्रेय बर्साइट। तो अगर इसमें ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक बिल्कुल सही है, यानी एक दुर्लभ लौह निकल फास्फाइड खनिज है जो पानी में घुलनशील है। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो गलत है, ठीक है, यानी कुछ समय पहले तक यह व्यापक रूप से माना जाता था कि प्रारंभिक पृथ्वी की बमबारी करने वाले उल्कापिंड जैव उपलब्ध फास्फोरस की उपस्थिति के लिए प्राथमिक रूप से जिम्मेदार थे। इन उल्कापिंडों में अगर बात करें स्क्रिबासाइट नामक एक फास्फोरस खनिज होता है या जीव यहाँ जहाँ जीवन का गठन माना जाता था, ठीक है।
क्वेश्चन ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन भी गलत है, यानी यह अत्यधिक प्रतिक्रियाशील है और कार्बनिक अणु बनाने में सक्षम फास्फोरस पैदा करता है। इसका उपयोग फार्मोज प्रतिक्रिया नेटवर्क में सरल कार्बोहाइड्रेट से उच्च शर्करा के उत्पादन को प्रेरित उत्प्रेरित करने के लिए किया जाता है। तो इस प्रकार इसमें कौन सा ऑप्शन जो है सही है? ऑप्शन ए जो है वो सही है। क्वेश्चन नंबर 97 की बात कर लेते हैं। इसमें क्या गांधी शांति पुरस्कार के संबंध में विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, यह पुरस्कार राष्ट्रीयता, नस्ल, भाषा, जाति, पंथ या लिंग की परवाह किए बिना सभी व्यक्तियों के लिए खुला है। ऑप्शन दो, पुरस्कार के लिए जूरी की अध्यक्षता भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। इसमें भारत के मुख्य न्यायाधीश लोकसभा के सबसे बड़े विपक्षी दल के पदेन सदस्य होते हैं। ऑप्शन तीन, महामारी संबंधी तैयारी नवाचारों के लिए गठबंधन वर्ष 2020 के लिए पुरस्कार प्राप्त करता था। तो आपको बताना है गांधी शांति पुरस्कार। तो महात्मा गांधी की 125वीं वर्षगांठ पर, एक सेकंड, महात्मा गांधी की 125वीं जो स्मृत वर्ष थी जो, ठीक है, तो जो 1995 से भारत सरकार द्वारा स्थापित एक वार्षिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार अहिंसा के माध्यम से सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिवर्तन में शामिल लोगों को दिया जाता है। और इसके अलावा अगर बात करें तो ऑप्शन एक भी सही, यानी यह पुरस्कार राष्ट्रीय नस्ल, भाषा, जाति, पंथ, लिंग की परवाह सभी व्यक्तियों को दिया जाता है। इसके अलावा यह पुरस्कार जूरी की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है और इसमें भारत के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा के सबसे बड़े विपक्षी दल के पदेन सदस्य भी होते हैं। ऑप्शन तीन की बात करें तो बांग्लादेश के राष्ट्रपति जो राष्ट्र के पिता शेख मुजीबुर रहमान और ओमान के दिवंगत सुल्तान कबूस बिन सईद उल सईद को क्रमशः 2020-19 में ये गांधी शांति पुरस्कार से नवाजा गया था। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें तीन गलत है, यानी एक और दो, यानी ऑप्शन बी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 98 की बात कर लेते हैं। इसमें क्या पूछा है, इंडस्ट्रियल डीप डीकार्बोनाइजेशन इनिशिएटिव यानी आईडीडीआई के संबंध में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, यह सार्वजनिक और निजी संगठनों का एक वैश्विक गठबंधन जो कम कार्बन औद्योगिक सामग्री की मांग को प्रोत्साहित करने के लिए काम कर रहे हैं। ऑप्शन दो, यह संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनेप की एक पहल है। ऑप्शन तीन, इस पहल का नेतृत्व जो है यूनाइटेड किंगडम और भारत कर रहे हैं। तो आपको बताना है आईडीडीआई के संबंध में, इंडस्ट्रियल डीप डीकार्बोनाइजेशन इनिशिएटिव के संबंध में तीनों में से कौन सा कथन सही है। तो अगर ऑप्शन एक की बात करें, ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही है। ठीक है, यानी ये सार्वजनिक निजी संगठनों के एक वैश्विक गठबंधन जो कम कार्बन औद्योगिक सामग्री की मांग को प्रोत्साहित करने के लिए काम कर रहा है। इसके अलावा ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो गलत है।
यानी आईडीडीआई स्वच्छ ऊर्जा मंत्रालय की एक पहल है और संयुक्त राष्ट्र विकास औद्योगिक संगठन द्वारा समन्वित है। इस पहल पहल के उद्देश्य की बात करें तो कम कार्बन स्टील और सीमेंट खरीदने के लिए सरकारों और निजी क्षेत्रों को प्रोत्साहित करना। और इसके अलावा ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन सही है, यानी इस पहल का नेतृत्व जो है यूनाइटेड किंगडम यूके और भारत कर रहे हैं। तो इसमें जो है कौन सही है, एक और तीन, यानी ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 99 के संबंध में देखते हैं क्या क्वेश्चन दिया गया है। 99 में जो है कुछ दर्शन दिए गए हैं और उसके संस्थापक की बात की गई है। द्वैताद्वैतवाद निम्बारक, शुद्धाद्वैतवाद माधवाचार्य, विशिष्ट विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य, द्वैतवाद वल्लभाचार्य, यानी द्वैता। तो इसमें अगर देखेंगे तो द्वैता द्वैता द्वैत जो है निम्बारक थे, ये बात सही है। इसके अलावा द्वैत वल्लभाचार्य थे, ये भी बात सही है, यानी ऑप्शन डी इसमें सुमेलित है। इसके अलावा शुद्ध द्वैतवाद की बात करें तो वल्लभाचार्य थे, ये इनका संबंध किससे था? वल्लभाचार्य से। और इसके अलावा अगर विशिष्टाद्वैतवाद की बात करें तो विशिष्टाद्वैतवाद जो है वो रामानुजाचार्य से संबंधित था। एक सेकंड, विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य से और इसके अलावा द्वैतावाद निम्बारक से, शुद्धाद्वैतवाद वल्लभाचार्य से और द्वैतवाद जो था वो माधवाचार्य से संबंधित था। तो कुल मिलाकर इसमें एक और तीन जो है सुमेलित है, यानी ऑप्शन सी सही होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की बात करते हैं। हंड्रेड में क्या पूछा, हाल ही में समाचार पत्रों में देखे गए ओरियनिड और ड्रेकोनिड्स और साउथ टॉरिड हैं। ऑप्शन एक कछुओं की प्रजातियां जो भारतीय और पश्चिमी प्रशांत महासागरों में निवास करती हैं। ऑप्शन डी, ऑप्शन बी हर साल एक विशिष्ट समय के दौरान होने वाली उल्का वर्षा। ऑप्शन सी उत्तर पूर्वी भारत में पाए जाने वाले कीट बच्ची पौधों की प्रजातियां। ऑप्शन डी एंड्रोमेडा आकाशगंगा के नक्षत्र जो आकार में आकाशगंगा आकाशगंगा के नक्षत्रों के समान है। तो आपको बताना है ये तीन जो वर्ड है ये इन चारों में से किससे संबंधित है। तो इसमें देखेंगे तो हर साल विशिष्ट समय के दौरान होने वाली उल्का वर्षा से इनका संबंध है। ठीक है, यानी ड्रेकोनिड्स जो है एक उल्का बौछार है जो प्रति घंटे केवल 10 उल्काओं का उत्पादन करता है। या 1900 में धूमकेतु 21P गेबोचनी जीनियर द्वारा छोड़े गए अनाज द्वारा निर्मित है। ठीक है, तो कुल मिलाकर ये वर्ड जो है हर साल एक विशेष समय पर होने वाली उल्का वर्षा संबंधित है।
उल्का बौछार क्या है? उल्का पिंड जो चट्टान होते हैं और बर्फ के टुकड़े होते हैं, क्योंकि जो सॉरी उल्का पिंड और बर्फ के टुकड़े होते हैं जो धूमकेतु के बाहर होते हैं, क्योंकि वे सूर्य के चारों ओर अपनी कक्षाओं में घूमते हैं। जब पृथ्वी धूमकेतु या क्षुद्र ग्रह द्वारा छोड़े गए मलबे के निशान से गुजरती है तो उल्का वर्षा देखी जाती है। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन बी सही सम्मिलित है। तो इस प्रकार हमारा हंड्रेड क्वेश्चन का टारगेट पूरा हुआ। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी कंप्लीट, और इस classes की पीडीएफ भी मिलेगी। और हमारे classes और भी चल रहे हैं, टेस्ट, सेक्शनल टेस्ट और रिवीजन सीरीज भी चालू है एनवायरनमेंट इकोलॉजी को, उसको भी देख सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में। शाम को तीन बजे डेली टेस्ट होती है, ये बात ध्यान रखिएगा। और आपको अगर टेस्ट पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करिएगा, चैनल को लाइक कीजिएगा।